बिगिनर हो और आपका गोल है मसल बिल्ड करना, तो इस एक चीज़ पर आपका सबसे ज़्यादा ध्यान होना चाहिए। आज मैं ऑफिशियली थ्री वीक्स आउट हूँ अपने Bodybuilding शो से as a natural and a vegetarian athlete. जब आप बिगिनर होते हो तो सीख रहे होते हो और आपने शुरुआत में ही कोई गलत चीज़ सीख ली तो उसे बाद में ठीक करने में बहुत मुश्किल होती है। और बिगिनर्स को सबसे ज़्यादा जिस चीज़ पर ध्यान देना चाहिए वो है एक्सरसाइज टेक्निक। सही तरीका क्या है किसी भी एक्सरसाइज को परफॉर्म करने का। दो तीन चीज़ों का ध्यान रखो बस। वेट हमेशा आपके कंट्रोल में होना चाहिए। वेट वही पिक करो जिस वेट से आप अच्छी फॉर्म के साथ 10 से 12 रेप्स लगा पाओ। बिगिनर जितना हो सके मशीन्स को यूज करना अवॉइड करो, ज़्यादातर एक्सरसाइजेस फ्री वेट्स के साथ करो ताकि आप सही टेक्निक सीख पाओ। अगर आपका गोल मसल बिल्ड करना है तो आपको 1.6 से 2 ग्राम पर kilogram of body weight protein चाहिए होगा। अब आते हैं मेन टॉपिक पर, कितना प्रोटीन हर मील में होना चाहिए। एज सच कोई फिक्स अमाउंट नहीं है कि इतना प्रोटीन तो होना ही चाहिए हर मील में। हर मील में कितना प्रोटीन है उससे फर्क नहीं पड़ता, फर्क पड़ता है कि आपने दिन के एंड में अपना प्रोटीन गोल पूरा करा है या नहीं। किसी मील में कम, किसी मील में ज़्यादा, सब एब्जॉर्ब कर लेती है बॉडी। पर हाँ, मैं रिकमेंड करूंगा कि सबसे ज़्यादा प्रोटीन आपके ब्रेकफास्ट और आपके डिनर में हो।